लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें साथी नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन दबाना ना भूलें देश में कोरोना संक्रमन अपना शिकंजा मजबूत करता जा रहा है देश में कोरोना वाइरस के मामले बढ़कर 11,921 हो गए है बुद्वार को महराष्ट्र में 117 कोरोना संक्रम मितों के मिलने की पुष्टी हुई है इनमें मुंबई में 66 और पूने में 44 मरीज मिले है वही मध्यप्रदेश के इंदोर में 117, राजस्थान में 41 और बंगाल में 33 मरीजों की पुष्टी हुई है यह आकडे covid19india.org की वेब साइट के मुताबिक है देश में कोरोना संक्रमन से मोतों का आकड़ा भी तेजी से बढ़ रहा है कोरोना वाइरस से मरने वालों की संख्या 405 पर पहुँच गई है वुद्वार को 10 कोरोना संक्रमितों की जान गई है जबकि मंगलवार को 35 लोगों ने कोरोना से दम तोड़ दिया कोरोना संक्रमन्ट से सबसे ज़्याद प्रभावित होने वाला राज्य महराश्ट्र है महराश्ट्र में अब तक 180 लोगों की संक्रमन्ट से मौत हो चुकी है मही केंद्रिय स्वास्थय मंत्राले के मुताबिक देश को अब तक 23 लाख टेस्टिंग किट मिल चुके है महीं के इंद्रिय स्वास्य मंत्री का कहना है कि आने वाले तीन हफ्ते भारत में बेहद एहम होंगे उन्होंने बताया कि कोरोना वाइरस फिलाल देश के 400 जिलों तक नहीं पहुंचा है और हम कोरोना वाइरस की पहुंच का पता लगाने में कामयाब रहे हैं स्वास्य मंत्राले के संयुक्त सचिव लवगरवाल के अनुसार देश में कोरोना संक्रमन की तीन कैटेगरी बनाई गई हैं यह कैटेगरी होट स्पोर्ट, नौन होट स्पोर्ट और ग्रीन जोन है मंगलवार तक 170 जिले ऐसे हैं जो होट स्पोर्ट घोशित किये गए हैं जबकि 207 अन्य जिलो को अभी होट स्पोर्ट नहीं किया गया है हालाकि इनमें कोरोना संक्रमन के बढ़ने की आशंग का जताई जा रही है मामलो की संक्या के हिसाब से राज्यों को PPE किट मुहया करा रहे हैं कुल 73 लाख टेस्टिंग किट खरीदने को मंजूरी दे दी गई है इनमें से 23 लाख मिल चुकी है